हेलो फूडीज़, फिर से स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। इस फेस्टिव वीक में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा डेजर्ट जिसमें बिल्कुल भी ड्राई फ्रूट, अंडा, एसेंस, किसी तरह के कोई फ्लेवर कुछ नहीं है। 3 इंग्रेडिएंट से बनेगा ये custard Pudding रेसिपी। है बहुत ही आसान, लेकिन video पूरी देखिएगा क्योंकि आपको मैं बताने वाली हूँ कि ये देखिए मैंने जैसा भी बनाया है, जैसा भी टेक्सचर है वैसा टेक्सचर आपको कैसे मिलेगा। थोड़ी सी चीज़ें फॉलो करनी होती हैं और ये देखिए एकदम मेल्ट इन माउथ कहते हैं ना, वैसा वाला परफेक्ट तरीका बताऊंगी और मेजरमेंट्स भी एकदम परफेक्ट है मेरे। ये देखिए बहुत ही यम्मी है ये custard Pudding, जैसे भी खाएंगे मुंह में घुल जाएगा, बस वैसा ही टेक्सचर है। तो चलिए रेसिपी शुरू कर देते हैं। मैंने यहाँ लिया है full fat half litre milk. ये देखिए फुल फैट मैंने जब गर्म किया था तो बहुत ही गाढ़ी मलाई थी, लेकिन उसमें से मैंने थोड़ी निकाल दी और ये वाले दूध में मैंने सिर्फ 2 चम्मच मलाई रखी है। मलाई वाला दूध लेना है, फुल फैट ऐसा कुछ नहीं, आपके घर में जो आता है वो दूध आप ले सकते हैं। मेरे घर में फुल फैट मिल्क आता है तो मैंने इसका इस्तेमाल किया है। अब दूध में थोड़ी सी मलाई इसलिए रखी है क्योंकि एक अच्छा टेक्सचर आएगा आपका पुडिंग। जब भी आप डेजर्ट्स बनाते हैं ना, क्रीम मलाई घर में है तो ज़रूर डालिए, इससे एकदम ग्लॉसी टेक्सचर आता है, क्रीमी। और अब इसमें सेकंड इंग्रेडिएंट जाएगा custard powder. देखिए हाफ लीटर मिल्क में परफेक्ट जैसा बनाया है वैसा टेक्सचर लाने के लिए आपको हाफ कप चीनी और हाफ कप custard Powder लेना है। दोनों सेम मेजरमेंट्स। हाफ कप मेरा ये जो है वो 100 ml का कप है, तो बस दोनों को नाप के मैंने सेम मेजरमेंट से डाल दिया है हाफ लीटर मिल्क में। ये दूध एकदम ठंडा है तो अब custard Powder नीचे बैठ जाएगा, तो आपको लगातार इसे चलाना है। आपको इस स्टेप पे याद रखना है कि ठंडे दूध में custard पहले मिला के इसके बाद गैस पे रखना है। अच्छे से मिलाते रहिए जब तक आपका custard Powder अच्छे से घुल ना जाए। थोड़ा सा भी रह गया, गैस पे चढ़ा दिया तो गुठलियाँ बन सकती है। तो ये हमारा पहला स्टेप है जो आपको ध्यान रखना है कि अच्छे से custard Powder को पहले मिक्स कर लें, उसके बाद हम इसे गैस पे रखेंगे। ये देखिए स्लो फ्लेम पे मैं इसे रख के आपको इसे पकाना है करीबन मान लीजिए 7 से 8 मिनट के लिए। धीमी आंच पे पकाएंगे तब ये इतने मिनट लगेंगे क्योंकि custard Powder भी अच्छे से पक जाएगा और गुठलियाँ नहीं बैठेंगी। अगर गैस की फ्लेम थोड़ी सी भी हाई कर दी तो इंस्टेंट custard Powder पकते पकते इसकी लम्स बन जाएंगे, तो आपका custard जैसे मैंने बनाया था वैसा नहीं बनेगा, ठीक है। और उसके बाद ये गुठलियाँ आप निकाल नहीं पाओगे मिक्सचर में से, तो बस लगातार इसे धीमी आंच पे मिक्स करते रहेंगे सारी ओर से, और तब तक हमारी जो चीनी डाली है वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और ये देखिए थोड़ी देर बाद इसका टेक्सचर देखिए, अभी ग्लॉसी भी हो गया है और आप स्पैचुला पे देखिए ट्रांसपेरेंसी आ गई है, यानी जो भी इसका custard है वो लग रहा है, मतलब ये पक चुका है। और अब थोड़ा सा और इसे गाढ़ा करेंगे ताकि ये परफेक्टली मैंने बनाया वैसे सेट हो एकदम। जो भी शेप, जो भी कंटेनर में आपने डाला है उसी का शेप ले ले। ये देखिए अब मैं इसके ऊपर बहुत ही गर्म है इसलिए आपको उंगली डाल के बता नहीं सकती, वरना स्पैचुला पे एक लाइन सी बन जाएगी, तब आपको पते च-, पता चलेगा कि ये अच्छे से पक गया है। देखिए लम्ब्स भी सॉरी नहीं रहे और जो थिकनेस आनी चाहिए वो भी हो गई, मतलब पूरा मिक्सचर हमारा गाढ़ा हो गया है और शाइन भी आ रही है। मैं फिर से बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि आपको इसमें क-, मलाई डालनी ही है। मैंने कहा है 3 इंग्रेडिएंट माने सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट का ये पुडिंग है। अच्छे से सेट हो गया है, यानी थिकनेस आ गई है, तो ये सेट अच्छे से हो जाएगा। तो ये देखिए फिर से मैं इसे लगातार चला रही हूँ मेरे टिन में डालने से पहले, ताकि गरम-गरम है तो जो भी अगर लम्स बैठ गए हैं तो वो अभी टूट जाए। जैसे जैसे ठंडा हो जाएगा ना इतना गाढ़ा custard, तो अपना शेप भी ले लेगा और उसमें अगर लम्स बैठ गए तो फिर निकलेंगे नहीं। तो बस मैंने इसे टिन में डाल दिया है और अब हमें इसे अच्छे से ठंडा करना है। तो था ना बहुत ही आसान, सिर्फ 3 ingredients custard को सिर्फ धीमी आंच पे पकाना है और अच्छे से इसे सेट कर देना है। तो ये इस दिवाली पे अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो बनाइए और यही तरीका फॉलो करिए और मुझे कमेंट्स के ज़रिए फिर से बताइए कि आपका ये जो custard है पुडिंग वो बना कि नहीं अच्छे से। बस इसे ठंडा होने देंगे और इसके बाद आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं 1 घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए, और इसे ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। ये देखिए मैंने 1 घंटे के लिए इसे क्लिंग रैप करके इसे फ्रिज में रख दिया था ताकि ये ठंडा भी हो जाए और अच्छे से सेट भी हो जाए। ये देखिए, और अब जो भी कंटेनर में आपने सेट किया है बस उसी का शेप ले लेगा। थोड़ी सी स्पैचुला साइड में से इसकी साइज़ छुड़ा देगा, ये देखिए इस तरह से, और बहुत ही सॉफ्ट है। तो इसे इस तरह से ये देखिए डी मोल्ड भी बहुत ही आसानी से हो गया। तो था ना बहुत ही सिंपल। ये देखिए मैं एक स्लाइस आपको हाथ में लेके दिखा रही हूँ कि custard अच्छे से पक गया, ऐसा नहीं कि हाथ में लग रहा है। अगर custard अच्छे से पका नहीं होगा ना तो हाथ में लगेगा और इस तरह की स्लाइसेस नहीं होगी पुडिंग की। तो था ना बहुत ही आसान और यम्मी, बिना अंडा, बिना ड्राई फ्रूट्स या बिना किसी एसेंस के भी आप ऐसे चीज़ें घर में बना सकते हैं। सिर्फ custard Powder, दूध और चीनी। मलाई तो अगर घर में आप मलाई वाला दूध ले रहे हैं तो गुड, नहीं तब भी ऐसा ही टेक्सचर बनेगा। तो होप आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई। अगर ऐसी ही रेसिपीज़ देखना चाहते हो तो मुझे फॉलो करिए, ये video को आगे से जितना हो सके शेयर करिए और video को एक लाइक ज़रूर दीजिए। Thank you for watching.